साथियो ये मारकोस टीम है गांधी मैदान पठना की और आप सभी जितने भी 21,391 बिहार पुलिस ख्या भिरती हैं ध्यान से वीडियो को देखेंगे साथियो ये गोला का बेसिक चल रहा है अभी मैंने इन सभी को बता दिया है बताया है न आप सभी को लेकिन ये आप सभी के के लिए इस्पेसिली दो मिनट टाइम निकालके मैं बताना चाहता हूं गोला फेकना कैसे होता है साथियो सबसे पहले आप यह जान ले गोला में कितने अंक है और गोला में जो अंक है वो आपका नसीब डिसाइड करता है यानि कि आपकी मेरिट लिस डिसाइड करती है अगर कम जा रहा है तो hand के exercise में आपको वीडियो के माद्यम से बताऊंगा आप सभी जितने भी अव्यरति घर से तयारी कर रहे हैं वीडियो को देखेंगे सबसे पहले साथियो आप देख ले गोला में दो गोलाई आपको दिख रहा होगा यह सेंटर का पार्ट है एक पार्ट को छोड़ देना होता है और एक पार्ट पे यह जो है ना हथेली यहां पे आप लगाएंगे ठीक है अच्छे से हथेली यहां लगाएंगे और आपको ती तीन चांस गोला में दिया जाएगा मैं तीन चांस इसलिए बोल रहा हूँ कि क्यों रूल होता है बिहार पुलिस में तीन चांस का अगर को Pandemiey आपको छेश चुना नहीं गिराए गिया है क्योंकि आज बताया जा रहा है कल परली चुना से होगा और अभीरति पास भी करेंगे आप देखिए मैं गोला पेक के दिखाता हूं किस तरीके से गोला प्रेका जाता है वॉप के हैं, मैं आज डेमो के लिए इसको फर्स लाइन मनाया हूँ और उधर उस घंडे को एंड वाला लाइन मनाया हूँ ठीक है ना, अब मैं गोला फink को खड़े हएं, अब खड़े-खड़े को फेक के दिखाऊंगा जो पिछे से ठेका हूँ आप वीडियो में नहीं देख पाए हैं यह सब सारे लोग देखे हैं मैं खड़े-खड़े पेकूंगा अच्छे से पेकूंगा पूरा दम लगा के रेड़ी जो है पूरा बैक जाएगे पूरा बोडी बैक जोतना पीछे जाएगा उतना गोला आगे जाएगा ठीक है ना और हाँ जो होगा ऑल्वेज कंद्य से उपर होगा ना एक दो और यह स्टी आपने देखा शाथ यह गोला 24 फेट 25 फेट गोला गया खड़े-खड़े अगर दोड़ के फेगे तो गोला और जाता जाएगा अभी मैं इनको बता रहा हूं अभी अगर मैं फेकूंगा तो 28 फेट भी गोला फेक सकता हूं कोई दिक्कत ने लेकिन अ बच्चों के बीच अब बच्चे फेक के दिखाएंगे आप वहां लखिए आप जाएगे गोला से लेकिए गवास और यह वन पीछे से आते जाएगे लाइन देगे खड़े-खड़े फेक नहां है सब्सक्राइब हाथ को अधर के पीछे लगाईए हाथ को अधाये हाथ को है कि आप पैर को आगे है कि अधाया कैसा कितना प्रेक्षा आप थेश्मिट गोला आपने फिका आज पहला दिन आपका आप किने दिन से दोड़ रहा है कैसा चल रहा है कहां से आए यूपी गाजीबूर के अभिषा करती है और बी स्पीट गोला पहले दीन ही फिक चुके हैं बहुत बहुत बढ़ाई जो टांप अली बच्छी संगाज का पूरा आप किसी मेले फिलाइन में हाइए नेक्स रॉसार पाइए पीछे से फिकोगे पीछे से ने वाला स्टाइल है पहर पीछे से खोलिए हाँ ब जाओ तम पूरा इस प्लास इनका भी गोला है इतरा कहां से हो इनके हाथों में तागत है यह बाजू में तागत के बल पर गोला गया है यह टेकनिक नहीं था ठीक है ना लेकिन बढ़ाई है बहुत बढ़ी है गोला फेका जाई पीछे नेक्स्ट इस पर और तागत लगा के गोला पार करना है बीश्पीट लाइनिंग पे आपका 21 अंक आपको मिलेगा ना कि पच्छी संक मिलेगा पूरा पद लाक अंदर इसका इसका पर लाइए जितना तूल करेगा उतना पूल आगAdd induks को प्रहित जाएग बार बहुत थो कृट हंसे बाहर हो Blar सब्सक्राइब 1956 का इंवा आपने देखा दो बार 20 फिट गोला गया और अंतिम बार में पार हुआ इसलिए तीन चांस बिहार पुलिस में दिया जाता है आप सभी को आप तो पुरा एफ़र्ट के साथ बिगेंगे तो बिल्कुल पार होगा जाइए एक गोला गलत पेका गया है तेखिये गोला इसके बल से फिका गया जब भी गोला से पिका जायगा तो गला फिलिए जब ₹- क्याहिया ठ्यारक जहुड़検िए खोल्स पुल अल्वेस जो हवाई-धन्यर्यात त्यकरेगि जब हुल्याि वाए आतर्यात करेंगे या आपका सोचने के उपर पढ़े लिखे आदमी अगर गोला लेंगा तो गोला ज्यादा दूर जायेगा गोला है जर्गों आसा है है के आट है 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 अट दागा अट जो यहां सिक फिर वाहांद फिर्ट तर फिर फिर थिल कि और नहीं है शाथ यो आपने देखा गोला में दुस्री बार में गोला पीस प्लस गिया है इनका याने की इनकी ट्रेनिंग सही चल रही है ठीक है और बनी रहे वीडियो नेख था गोला वाल बढ़िया आजाए आपने देखा वीडियो छोटा हो एक इंपर देख लेते हैं बस इत्वा द जरूरी है आइए ये बॉलिंग नहीं चलेगा एक मिनट ऐसे आते जहींगा लाइन में यह भारत और अस्टेलिया का मैच नहीं है कि आप बॉलिंग करेंगे बॉलिंग ने देखें टेक्निक किदर है यह थे यह थे खुल एक शरकेंड आदर चाहिए आमसे ख़़गर हो ना कर लिया है बोडी को पीछे कर लिया है और पीछे कर लिया है बस नहीं और हम काई कर लिया है एक दो जी चार पाँच छे और अब ही पे इस बाद खाने हो करना है अब अबने स्टैल से पर लो नॉर्मल करो नॉर्मल करो हाथ बढ़ा लो पर से पना गोला है बोला कर भी यह हाइट पर नहीं आए यह अगा उपर से आएगा अगा गोला सतरा फेट एक चांट और है अगा अगा अगर आपका गोला कमजोर है तो आप सभी चुप चाप रेस्ट बोड़ी को दें खाने पिने पे ध्यान दें और बेसिक टेखनिक को जाने हवा हवाई बनने की जरूत नहीं है सभी गोला फेकेंगे बस इंतिजार करें और अच्छे से महनत करें जय हिंद्ध जय भारत इनको आप जिंदा बात भारत माता क करेंगे जिय है